नमस्कार मैं रेनकवा कटोच महला मोर्चा जिला द्यक्षा डिस्टिक रामन से हमारी राष्ट्रिय द्यक्षा वानथी शिर्नवासन जी ने जो यह कंपेंड चलाई वन क्रोड सेलफी वीद महला लाबार थी तो इस कंपेंड के माधियम से हमें भी यह अउसर प्रापत अंधेरे से उजाला, अंतोदे से उधे तक का जो सफर था हमने इस कंपेंड के माधियम से जाना। जैसे पहले, 2012-2014 से पहले हमारे जो माताएं भेने थी उनको जंगल में लकडी लाने के लिए जाना पड़ता था, दूर दूर गाउन पानी लाने के लिए जाना पड़ता लगे हुए हैं और जो हमारे उजवला के तहर्ट जो गैस लेंडर हमारी माताई भेनों को मिला है उससे उनका टाइम भी बच जाता है तो हम अपने मानिनिय परधानमंत्री जी का बहुत-बहुत आभार व्यक्त करते हैं और उसी के साथ जम्मु कश्मीर वाले हम अपने आप को बहुत सोभागे शाली मानने हैं कि हमारे मानिनजे परधान मंत्री जीने में हमें जम्मु कश्मीर में जो हमारे एयुशमान भारत जो जिसे शे तो उसके बाद जो बहुत से हमारे ऐसे नागरिक थे कि जो हमारी सकीम सी उनका फाइदा नहीं ले पा रहे थे आप वो उन सकीम का भी फाइदा ले रहे हैं और जब बीच में हम गाउं में गे तो अपनी महलाओं के साथ मिला तो महलाओं ने मोदी जी के लिए कोटी-कोटी धन्यवाद कहा और इतना कहा दिया कि मोदी जी इश्वर का रूप है और उने अगर पधान मंत्री चाहिए तो सिम मोदी जी जैसा ही पधान मंत्री चाहिए और कोई भी नहीं चाहिए तो मैं अपने जमु कश्मीर की अवाम की और से और अपने डिस्टिक रामन की अवाम स और खास तोर पे अपनी महिला मोर्चा की टीम की और से अपने मानिने प्रधान मंत्री जी को कोटी-कोटी धन्यवाद करती हूँ, हमारी महिला मोर्चा की राष्टी द्यक्षा वानाथी शिनवासन जी का भी और हमारे जो प्रदेश द्यक्षा जी है, संजीता डोगरा जी का हम उनका भी बहुत बहुत धन्यवाद करते हैं धन्यवाद जय हिंद जय वारत